गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल study with Abhimaan में। तो आज मैं आपके लिए यूपी Board Exam 2021 के लिए Class 10 के लिए हिंदी की क्लास लेकर आई हूँ। तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल study with Abhimaan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ हिंदी गद्य के विकास से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो इसकी आपकी जो हिंदी की क्लासेस है ऑलरेडी से ही पहले से ही मतलब स्टार्ट कर दी गई थी। तो इससे पहले आपकी हिंदी की जो है वो सिक्स क्लासेस मैंने आपकी यहाँ पे कराई हुई हैं। कितनी क्लासेस कराई हैं यहाँ पर आपकी हिंदी की? तो हिंदी की मैंने आपकी सिक्स क्लासेस यहाँ पर कराई हुई हैं। तो अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो आप चैनल पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चैनल पर आपको आपकी जितनी भी हिंदी की क्लासेस ली गई हैं उसकी अलग से प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो आप चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो इस वीडियो में भी मैंने आपके हिंदी गद्य के विकास से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं वो भी कराए हैं। इसके अलावा भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे मैंने आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराए हैं। तो अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो आप चैनल पर जाकर उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ आपके हिंदी गद्य से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो ये क्वेश्चन भी आज की इस वीडियो में जो मैं आपको क्वेश्चन कराने वाली हूँ, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये आपकी हिंदी की क्लास कौन सी है? तो आपकी ये हिंदी की क्लास जो है वो सेवन क्लास है। तो इससे पहले मैंने आपकी सिक्स क्लासेस ऑलरेडी ले रखी हैं, तो अगर आपने ना देखी हो वीडियो तो आप चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। और आपका जो ये क्लासेस है ये आपके टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर चल रहा है। तो कल मैंने आपसे आपके टाइम टेबल का शेड्यूल आपको बता दिया था, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है आपकी क्लासेस अब रेगुलर चलेंगी। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और चैनल से जुड़े रहना है। तो चलिए फिर आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि शुक्ल युग की किन्हीं दो पत्रिकाओं एवं उनके संपादकों के नाम बताइए। तो आपका जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, आपसे यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है? आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि शुक्ल युग की किन्हीं दो पत्रिकाओं एवं उनके संपादकों के नाम बताना है आपको। और जो आपका ये क्वेश्चन है, आपका ये क्वेश्चन जो है वो यूपी Board Exam 2017 में पूछा जा चुका है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो जो शुक्ल युग था उसमें आपको बताना है दो पत्रिकाओं के नाम और उनके संपादक के नाम आपको यहाँ पर बताने हैं। तो प-, दो पत्रिकाएं आपकी कौन-कौन सी हैं? तो दो पत्रिकाएं आपकी हैं, पहली आपकी हंस है और दूसरी आपकी कर्मवीर। ये दो युग शुक्ल युग की जो हैं वो दो पत्रिकाएं हैं। और इसका संपादन किसने किया था? तो जो आपकी ये पत्रिकाएं हैं हंस और कर्मवीर, इसके संपादक कौन है? तो इसके संपादक आपके जो आपका हंस पत्रिका है इसके संपादक कौन है? इसके संपादक हैं प्रेमचंद। कौन है इसके संपादक? इसके संपादक हैं आपके प्रेमचंद। और आपका जो दूसरा पत्रिका है आपकी कर्मवीर, तो इसके संपादन कौन है? तो इसके संपादन है आपके माखनलाल चतुर्वेदी। तो माखनलाल चतुर्वेदी जो है इसके संपादक हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो आपका ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है कि शुक्ल युग की किन्हीं दो पत्रिकाओं एवं उनके संपादकों के नाम आपको यहाँ पर बताने हैं। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, हंस आपका ये हो जाएगी पत्रिका और दूसरी पत्रिका आपकी कौन सी हो जाएगी, कर्मवीर। और इसके संपादक कौन है, तो इसके संपादक हैं आपकी जो आपकी हंस पत्रिका है इसके संपादक प्रेमचंद हैं। और जो आपकी कर्म पत्रिका है इसके संपादक कौन है, इसके संपादक हैं माखनलाल चतुर्वेदी। तो ये आपका इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। और इसके अलावा जो आपका ये क्वेश्चन है, आपका क्वेश्चन ये कुछ दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है। जैसे आपसे इस तरह इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि आप हंस संपादक के नाम लिखिए। तो आपसे ये क्वेश्चन जो है इस तरह से भी पूछा जा सकता है। जैसे आपका यहाँ पे ये आपकी पत्रिका दे दी जाएगी और इसके संपादक का नाम आपसे पूछ लिया जाएगा। तो हंस पत्रिका के संपादक कौन है, इसके संपादक हैं आपके प्रेमचंद। तो इस तरह से भी आपका क्वेश्चन कभी-कभी घुमा के भी पूछ लिया जाता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है इस क्वेश्चन के बारे में। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या पूछा गया है, अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि शुक्लोत्तर युग के किन्हीं चार हिंदी पत्रिका संपादकों के नाम लिखिए। तो आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया है, आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि शुक्लोत्तर युग के किन्हीं चार हिंदी पत्रिका संपादकों के नाम लिखिए। तो आपका ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आपका यूपी Board Exam 2017 में पूछा जा चुका है। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आपका इसका आंसर हो जाएगा कि शुक्लोत्तर युग के किन्हीं चार हिंदी पत्रिका संपादकों के नाम निम्नलिखित है। और वो नाम कौन-कौन से हैं, तो वो नाम आपके यहाँ पर लिखे हुए हैं। आपका यहाँ पर फर्स्ट नाम क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा राम वृक्ष बेनीपुरी, पंडित श्री राम शर्मा, फिर इसके बाद है आपका पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और लास्ट में आपका है हरिभाऊ उपाध्याय। तो ये चार जो हैं यहाँ पर नाम दिए गए हैं आपके पत्रिका संपादकों के, आपके यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं। कौन-कौन से हैं आपके यहाँ पर, यहाँ पर आपका है राम वृक्ष बेनीपुरी, फिर इसके बाद है आपका पंडित श्री राम शर्मा जी, फिर इसके बाद है आपका पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, फिर इसके बाद है आपका हरिभाऊ उपाध्याय। तो ये चार नाम आपको अच्छे से यहाँ पर याद कर लेने हैं कि आपको आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि शुक्लोत्तर युग के किन्हीं चार हिंदी पत्रिका संपादकों के नाम आपको यहाँ पर बताना था। तो ये चार नाम आपको अच्छे से याद कर लेने हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आपका ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है, जैसे जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि शुक्ल युग के शुक्ल युग की हिंदी पत्रिका के किसी एक संपादक का नाम लिखिए। आपसे इस तरह से भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है जो आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड है। जैसे आपसे यहाँ पे चार पूछा गया तो आपसे यहाँ पर एक संपादक का भी नाम यहाँ पर पूछा जा सकता है। किस, किस तरह से पूछा जा सकता है आपसे एक क्वेश्चन दूसरे, तो आपसे पूछा जा सकता है कि शुक्लोत्तर युग की हिंदी पत्रिका के किसी एक संपादक का नाम लिखिए। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको आपका जो आंसर है आपका यही हो जाएगा। जैसे आपका यहाँ पे चार पूछा गया है और वहाँ पर आपसे एक या दो भी पूछ सकता है, तो इस तरह से आपका यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। तो आपको नाम, चारों नाम आपको अच्छे से याद कर लेने हैं ताकि अगर आपसे एक या दो पूछे तभी आप आंसर अच्छे से कर पाएँ। तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा? रामवृक्ष बेनीपुरी, पंडित श्री राम शर्मा, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और हरिबाबू उपाध्याय, ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि प्रमुख रिपोर्ताज लेखकों के नाम लिखिए। क्या पूछा गया आपसे यहाँ पर? आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि प्रमुख रिपोर्ताज लेखकों के नाम आपको यहाँ पर बताने हैं। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? आपका इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर प्रभाकर माचवे, विष्णु प्रभाकर, प्रकाश चंद्र गुप्त, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो ये आपके प्रमुख रिपोर्टाज लेखकों के नाम है। कौन है ये आपके प्रमुख रिपोर्टाज लेखकों के यहाँ पर आपके, आपको यहाँ पर नाम बताने थे। तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। कौन कौन से हैं आपके प्रमुख रिपोर्टाज लेखक? तो ये हैं आपके प्रभाकर माचवे, विष्णु प्रभाकर, प्रकाश चंद्र गुप्त, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, ये आपके जो हैं वो प्रमुख रिपोर्ताज लेखकों के नाम यहाँ पर आपको बताने थे। तो ये आपका इसका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो आपका ये क्वेश्चन है, आपका क्वेश्चन कुछ इस तरह से भी पूछा जा सकता है। जैसे आपसे यहाँ पे पूछा गया है प्रमुख, तो आपसे यहाँ पे पूछा जा, जा सकता है कि किसी एक, किसी एक रिपोर्टाज लेखक का नाम बताइए। तो इस तरह से भी आपका ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना है और जितने भी पॉइंट मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ सारे पॉइंट को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा गया है कि डायरी की विशेषताएं बताइए। आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया है? आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि डायरी की विशेषताएं बताइए। और ये आपका क्वेश्चन जो है वो यूपी Board Exam 2017 में पूछा जा चुका है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? आपका यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा कि जो डायरी है उसकी विशेषताएं निम्नलिखित हैं। तो आपकी डायरी की विशेषताएं क्या-क्या हैं? तो इसमें आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, सारी इसकी विशेषताएं यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो क्या हो जाएगा आपका इसका आंसर? आपका इसका आंसर हो जाएगा कि प्रतिदिन की घटनाओं का कलात्मक वस्तुतीकरण यहाँ पर किया गया है। इसकी विशेषताएं, जो डायरी की विशेषताएं हैं, ये यहाँ पर आपको बताई गई हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्या लिखा है? नेक्स्ट आपका यहाँ पे लिखा है कि स्पष्ट कथन आदि डायरी की प्रमुख विशेषताएं हैं। तो जो डायरी है उसमें आपका जो भी कथन लिखा है बहुत ही स्पष्ट रूप से लिखा होता है। तो ये डायरी की विशेषताएं यहाँ पर बताई गई हैं। इसके बाद आपका क्या लिखा हुआ है? इसके बाद आपका लिखा हुआ है अतरंग क्षणों का चित्रण किया गया है इसमें, और आपके इसमें संक्षिप्तता है और आत्मीयता है। ये आपकी डायरी की विशेषताएं यहाँ पर बताई गई हैं। तो जितने भी पॉइंट आपके लिखे हैं सारे पॉइंट आपको अच्छे से याद कर लेने हैं। कभी-कभी आपसे क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकता है कि डायरी की किन्हीं दो विशेषताओं का वर्णन कीजिए, या आपसे पूछा जा सकता है डायरी की किन्हीं तीन विशेषताओं के बारे में बताइए या वर्णन कीजिए। तो क्वेश्चन थोड़ा सा इधर उधर घुमाकर भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जितने भी क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे करा रही हूँ आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे इंपॉर्टेंट ही हैं।
तो आपको यहाँ पर डायरी की विशेषता बतानी थी। तो आपको ये जितनी भी यहाँ पर विशेषताएं लिखी हुई हैं सारी विशेषताएं अच्छे से यहाँ पर आपको पढ़ लेनी है और याद कर लेनी है। इसके अलावा जो आपसे इस जो आपका यहाँ पे डायरी लिखा है इससे आपसे क्वेश्चन और भी पूछा जा सकता है कि डायरी विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए। क्या पूछा जा सकता है? जो आपकी डायरी है आपसे पूछा जा सकता है कि डाय डायरी विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए। तो आप आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि डायरी विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? आपका इसका आंसर हो जाएगा श्री राम शर्मा। तो श्री राम शर्मा जो है वो डायरी विधा के एक लेखक हैं। तो इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन जो है आपके कई तरीके से पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैं आपको जितने टाइप से आपके क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं सारे मैं यहाँ पर आपको बता दे रही हूँ। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया है कि संस्मरण से आप क्या समझते हैं। क्या पूछा गया आपसे? आपसे यहाँ पे पूछा गया है संस्मरण से आप क्या समझते हैं। तो आपका जो ये क्वेश्चन है आपके यूपी Board Exam 2017 में पूछा जा चुका है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो आपको यहाँ पर बताना है कि आप जो संस्मरण होता है उससे आप क्या समझते हैं, यानी आपसे सीधे सीधे संस्मरण की परिभाषा आपसे यहाँ पर पूछ ली गई है। तो इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी आपकी? आपकी इसकी परिभाषा हो जाएगी कि जब लेखक जब लेखक किसी व्यक्ति या जब लेखक किसी व्यक्ति किसी व्यक्ति या महापुरुष, वस्तु या घटना का अपनी स्मृति के आधार पर आत्मीयता व कलात्मकता के साथ विवरण प्रस्तुत करता है तो वह संस्मरण कहलाता है। ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका आंसर कि जब लेखक किसी व्यक्ति या महापुरुष या वस्तु या घटना का अपनी स्मृति के आधार पर, मतलब जो लेखक जो लिखते हैं वो अगर अपनी मतलब कोई भी लेखक है या कोई व्यक्ति है, कोई महान पुरुष है, तो उसके बारे में लिखना लेखक अपनी स्मृति के आधार पर लिखता है, मतलब अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को लिखता है और उसमें आत्मीयता व कलात्मकता के साथ विवरण को प्रस्तुत करता है, उसे ही हम संस्मरण कहते हैं। ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो इसकी डेफिनेशन आपको अच्छे से यहाँ पर याद कर लेनी है, आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। इसके अलावा आपसे एक क्वेश्चन और भी पूछा जा सकता है कि किसी एक संस्मरण लेखक का नाम बताइए। क्या पूछा जा सकता है आपसे? आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसी एक संस्मरण लेखक का नाम बताइए। तो आपको नाम भी याद रखना है। नाम क्या है आपका? आपका नाम इसमें है इलाचंद जोशी। तो इलाचंद जोशी जो है वो आपके संस्मरण के लेखक हैं। तो ये नाम भी आपको याद रखना है। क्या नाम है आपका? इलाचंद जोशी। तो ये नाम भी आपको यहाँ पर याद रख लेना है। ये जो आपके संस्मरण के अगर आपसे लेखक के बारे में पूछ लिया जाए तो आपको नाम यहाँ पर याद रख लेना है। क्या नाम है? इलाचंद जोशी।
तो और आपको यहाँ पर संस्मरण की डेफिनेशन भी अच्छे से यहाँ पर याद कर लेनी है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कृतियों के लेखक का नाम बताइए। तो यहाँ पर आपकी कुछ कृति लिखी हुई है और उसके उन कृतियों के लेखक के नाम आपको यहाँ पर बताने हैं। तो आपका ये जो क्वेश्चन है, आपका ये क्वेश्चन जो है वो यूपी Board Exam 2013 में पूछा जा चुका है। तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपके यहाँ पे कौन कौन सी कृति लिखी हुई है, आपके यहाँ पे कौन कौन सी कृति है, या ये है आपकी पहली है आपकी बर्फ़ की गुड़िया, दूसरी है खून की छींटे और तीसरी है उजली आग। ये आपकी कृति दी गई है और इसके इन कृतियों के लेखक के नाम आपको यहाँ पर बताने हैं। तो जो आपका फर्स्ट है कृति आपकी बर्फ की गुड़िया, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं आपके जयप्रकाश भारती। कौन है? जयप्रकाश भारती जो है वो बर्फ की गुड़िया कृति के लेखक हैं। इसके बाद आपका दिया है खून की छींटें। तो खून की छींटे के लेखक कौन है? जो आपकी ये कृति लिखी हुई है खून की छींटे, तो इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है भगवत शरण उपाध्याय। कौन है? भगवत शरण उपाध्याय जो है वो आपके खून की छींटे इस कृति के लेखक हैं। इसके बाद आपका लास्ट में दिया हुआ है उजली आग। तो उजली आग कृति के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं आपके रामधारी सिंह दिनकर। कौन है? रामधारी सिंह दिनकर इसके लेखक हैं, जो आपकी कृति यहाँ पर लिखी हुई है उजली आग। तो जितने भी कृति आपको यहाँ पे लिखी हुई सारे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो आपको इसके राइटर के नाम यहाँ पर अच्छे से याद कर लेने। जैसे कि आपका लिखा हुआ है बर्फ़ की गुड़िया, तो बर्फ़ की गुड़िया कृति के लेखक कौन है? जय प्रकाश भारती। कौन है? जयप्रकाश भारती है। और खून की छींटे के लेखक कौन है? तो खून की छींटे जो आपकी कृति है इसके लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। और लास्ट में आपका लिखा हुआ है उजली आग, तो इसके राइटर कौन है? इसके राइटर हैं आपके रामधारी सिंह दिनकर। तो अच्छे से आपको इसको याद कर लेना है। इसके बाद आपका यहाँ पे कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है? इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पूछा गया है यहाँ पे सरस्वती पत्रिका किस युग में प्रकाशित हुई थी? आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया है? आपका जो ये क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या पूछा गया आपसे? आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि सरस्वती पत्रिका किस युग में प्रकाशित हुई? तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? आपका इसका आंसर हो जाएगा द्विवेदी युग। कौन सा युग है जो आपकी सरस्वती पत्रिका है किस युग में प्रकाशित हुई थी? ये आपकी प्रकाशित हुई थी द्विवेदी युग में। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? द्विवेदी युग। इसके अलावा जो आपका ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है। सरस्वती पत्रिका को लेकर आपसे पूछा जा सकता है कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक का नाम बताइए। क्या पूछा जा सकता है आपसे? आपसे यहाँ पे पूछा जा सकता है कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक का नाम बताइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? आपका इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे श्याम सुंदर दास। क्या हो जाएगा आपका इसका आंसर? आपका इसका आंसर हो जाएगा श्याम सुंदर दास। तो ये नाम भी आपको यहाँ पर याद कर लेना है कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक कौन थे? तो सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक थे श्याम सुंदर दास। तो इस तरह से भी आपका ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि नीर का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। आपसे क्या पूछा गया है? जो आपका यहाँ पे।
लिखा हुआ है कि नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। तो आपका क्वेश्चन जो है ये यूपी Board Exam 2013 में पूछा गया है। तो जो आपका ये जो लिखा हुआ है ये किस विधा की रचना है, तो ये विधा जो है ये आत्मकथा है। जो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है कि नीड़ का निर्माण फिर ये आपकी आत्मकथा है। और ये आत्मकथा जो है किसके द्वारा लिखी गई है, ये लिखी गई है हरिवंश राय बच्चन द्वारा। तो ये भी आपको याद रखना है किसके द्वारा लिखी गई है आपकी ये जो आत्मकथा है ये लिखी गई है हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा ये लिखी गई है। जो आपके यहाँ पे लिखा हुआ है नीर का निर्माण फिर, आपसे यहाँ पे पूछा गया कि ये किस विधा की रचना है, तो जो आपका नीर का निर्माण फिर ये एक आत्मकथा है और किसके द्वारा लिखी गई है, ये लिखी गई है आपकी हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा ये लिखी गई है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया है, अगला आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि किसी एक जीवनी लेखक का नाम लिखिए। आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया है, आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि किसी एक जीवनी लेखक का नाम लिखिए। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपका इसका आंसर हो जाएगा अमृत राय। तो अमृत राय जो है वो जीवनी लेखक हैं। क्या है आपका इसका आंसर, इसका आंसर आपका यहाँ पे है अमृत राय। तो आपको यहाँ पर बताना था एक जीवनी लेखक का नाम, तो कौन है वो, वो है अमृत राय। तो आपका इसका आंसर ये हो जाएगा। चलिए अब अगला देख लेते हैं। अगला आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया है, अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि मतवाला एवं देश पत्रिका के संपादक का नाम लिखिए। आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि जो आपका मतवाला और देश पत्रिका इसके संपादक कौन है। और ये आपका क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो ये एग्जाम, आपका जो ये क्वेश्चन है ये आपके यूपी Board Exam 2013 और 2017 में पूछा जा चुका है। तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका इसका यहाँ पे आंसर हो जाएगा जो आपकी पत्रिका है मतवाला, तो मतवाला के संपादक कौन है, इसके संपादक हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कौन है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी जो है वो इसके इस पत्रिका के संपादक हैं, जो कि है आपकी मतवाला। इसके बाद आपसे आपसे दूसरा भी पूछा गया था इसमें देश, तो देश पत्रिका के संपादक कौन है, तो देश जो पत्रिका है उसके संपादक हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है आपके देश पत्रिका के संपादक हैं। तो आपको अच्छे से इस क्वेश्चन को पढ़ लेना है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया कि मेरी कॉलेज डायरी के लेखक का नाम लिखिए। क्या पूछा गया आपसे यहाँ पर, आपसे यहाँ पे पूछा गया कि मेरी कॉलेज डायरी के लेखक का नाम लिखिए। तो आपको यहाँ पर इसका नाम बताना है। और ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये, क्योंकि आपका ये क्वेश्चन जो है यूपी Board Exam 2014, 15 और 17 तीनों साल ये क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा गया, तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपका इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। कौन है, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा जो है वो मेरी कॉलेज डायरी के लेखक हैं।
तो इसको भी आपको अच्छे से यहाँ पे याद कर लेना है, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या पूछा गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि पथ के साथी किस विधा की रचना है। तो जो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है पथ के साथी, ये किस विधा की रचना है, आपको यहाँ पर इसका इस किस विधा की रचना है आपको यहाँ पर ये बताना है। और ये आपका क्वेश्चन जो है वो यूपी Board Exam 2017 में पूछा जा चुका है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? आपका इसका आंसर हो जाएगा संस्मरण। तो जो ये पथ के साथी है वो किस विधा की रचना है? ये संस्मरण है। तो इसका आंसर आपका संस्मरण हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या पूछा गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि कंकाल कृति के लेखक का नाम बताइए। क्या पूछा गया आपसे यहाँ पर? कंकाल कृति के लेखक का नाम बताइए। और ये क्वेश्चन भी आपका जो है वो यूपी Board Exam 2013 में पूछा जा चुका है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो आपका इसका आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। तो जो आपकी कंकाल कृति है इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। तो आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया है? आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि रस मीमांसा कृति के लेखक का नाम बताइए। क्या पूछा गया है आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि रस मीमांसा कृति के लेखक का नाम बताइए। और ये क्वेश्चन भी आपका यूपी Board Exam 2013 में पूछा जा चुका है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? आपका इसका यहाँ पे आंसर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल। कौन है जो आपकी रस मीमांसा कृति है, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं रामचंद्र शुक्ल। तो आप, आपका यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? रामचंद्र शुक्ल जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके क्वेश्चन सारे कंप्लीट हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपको मैंने क्वेश्चन जितने भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे यहाँ पर करा दिए हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन ना समझ में आए हो, आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको जवाब दे दूँगी। तो यहाँ पर आपकी इस वीडियो में जो भी चीज़ें आपकी थी इंपॉर्टेंट मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। आपका क्वेश्चन किस तरीके से दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है वो भी मैंने आपको यहाँ पर अच्छे से बता दिया है। तो अगर आज की वीडियो आप सबको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.